हरतालिका तीज 2023 में प्रथम बार शुरू करना चाहते हैं, करें या नहीं, और साथ ही पूजा विधि, कब हरतालिका तीज व्रत करना उत्तम होगा, उपाय, नियम, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको पूर्ण रूप से प्राप्त हो जाएगी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सभी? हरतालिका तीज माँ पार्वती और महादेव को समर्पित है और सबसे बड़ी तीज के रूप में जाना जाता है। इस व्रत को करने के लिए अपने आप में मन तन को शुद्ध कर लेना होता है। इस व्रत के प्रताप से कहा जाता है पति बच्चों की लंबी आयु होती है, परिवार में समृद्धि होती है, कुंवारी लड़कियों को मनचाहा प्रेम प्राप्त होता है और कठिन व्रत के रूप में यह जाना जाता है और अपने आप में अद्भुत होता है। इस व्रत में आप सभी सबसे पहले प्रथम रात्रि से ही नहाए खाए के जो नियम होते हैं, बाल इत्यादि धोना, पूर्ण रूप से स्वच्छ इत्यादि हो जाना, नए कपड़ों का अगर संभव हो तो चुनाव करें, नहीं तो प्राचीन कपड़े भी धुले हुए साफ स्वच्छ रख लीजिए। अब आप सभी जो है जानते होंगे इस व्रत में जो सरगी होती है उसका भी नियम कहा गया है, क्योंकि बिना पानी और बिना जो है कुछ खाए पिए इस व्रत को किया जाता है। तो सुबह के समय अलग-अलग क्षेत्रों में परिवार के अनुसार अलग व्रत किया जाता है। तो आप सभी चार बजे के समय में ब्रह्म मुहूर्त से पहले पहले जो है आपके मायके से आई हुई या स्वयं आप खरीद कर जो है अपने पति के हाथ से, अपनी सास के हाथ से कुछ खा पी लें तो बहुत उत्तम रहता है। अगर आपसे बिना पानी के नहीं हो पाता है व्रत, आप गर्भवती हैं, तो आप सभी जो है दिन भर में जल एक समय ले सकते हैं पूजा के बाद, और कुछ फल इत्यादि भी खा सकते हैं। देखिए सबकी क्षमता सामर्थ्य अलग होती है, उसी के अनुसार कोई व्रत करना चाहिए। साथ ही आप सभी को एक बार इस व्रत को शुरू कर लिया जाता है तो कभी छोड़ा नहीं जाता, इस बात का भी ध्यान रखें। भले ही किसी भी अवस्था में इस व्रत को करना होता है, भले ही आप फलाहार करें। अब जान लेते हैं 2023 में इस व्रत को शुरू करें या नहीं। जैसा कि इस बार मलमास और अधिक मास भी है, जिस कारण से बहुत दुविधा बनी हुई है कि प्रथम बार इस व्रत को शुरू करना चाहिए या नहीं। तो जैसा कि मलमास, अधिक मास, पुरुषोत्तम माह जिसे कहा जाता है, सावन में 16 अगस्त के दिन खत्म हो चुका है। तो अब जो है नया व्रत अगर आप कुंवारी लड़की या सुहागिन महिलाएं शुरू करना चाहती हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। बेझिझक मन में बड़े प्रसन्नता के साथ आपको सुअवसर मिला है, आप नया व्रत शुरू कर सकती हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, इससे ज़्यादा आप अपने कुल पुरोहित या अपने परिवार के बड़े बूढ़ों से सलाह लेकर ही व्रत करें। मेरे क्षेत्र में यह कहा जाता है कि आप जो है व्रत शुरू कर सकते हैं क्योंकि मलमास जो है खत्म हो चुका है, उसके बाद कोई दोष नहीं है। इसके बाद जान लेते हैं कब है 2023 में यह व्रत। हरतालिका तीज व्रत अपने आप में अद्भुत है, अपने आप में विशेष है। इसकी शुरुआत जो है हरतालिका तीज भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि की शुरुआत 17 अगस्त रविवार को सुबह ग्यारह बजकर आठ मिनट से शुरू हो जाएगी। इस तिथि का समापन 18 सितंबर 2023 को बारह बजकर आठ मिनट या नौ मिनट के आसपास से इसका समापन हो जाएगा। ऐसे में हरतालिका तीज उदया तिथि के अनुसार 2023 में 18 सितंबर के दिन मनाया जाना सुनियोजित कहा गया है। तो आप सभी 18 सितंबर को विधि विधान से इसका पूजन करें। बिना व्रत के भी आप पूजन कर सकती हैं विशेष कामना की सिद्धि के लिए। आप सभी सबसे पहले इसकी पूजा विधि सरल होती है। ब्रह्म मुहूर्त में आप सभी गंगा जल में से जल से स्नान करें, हरे रंग के कपड़ों का चुनाव करें। इस दिन जो है माटी के शिव पार्वती बनाकर उनका पूजन करने का विधान है। साथ ही गणेश जी महाराज को भी आप सभी माटी के स्वरूप में बनाकर पूजन करें। साथ ही इस दिन फुलेरा का बहुत महत्व कहा गया है, अर्थात मंडप जो है वह फूलों के स्वरूप में बनाया जाता है, वह भगवान महादेव के पुत्रियों के स्वरूप में माना जाता है। तो फुलेरा का आप निर्माण करें, उसके नीचे आप सुंदर भाव से जो महादेव हैं उनके समस्त शिव परिवार का माटी का बनाने का प्रयत्न करें। विधि विधान से दूध, दही, घी, शक्कर, बेलपत्र, शहद, भस्म इत्यादि समर्पित करें। सुबह के समय में सामान्य छोटी सी सरल सी पूजा करें, संकल्प का विधान लें, अखंड दीप लगाएं, हरतालिका तीज व्रत कथा सुने, पूरे दिन निर्जल निराहार व्रत करें। शाम के समय प्रदोष काल में जब सूर्य अस्त होने से 45 मिनट पहले और सूर्य अस्त से 45 मिनट बाद का समय आप सभी जो है विशेष पूजन करने का विधान कहा गया है। आप सभी समूह में करते हैं तो समूह में करें, नहीं तो साधारण सरल तरीके से आप अकेले में भी कर सकते हैं। माटी के न बना पाने की स्थिति में आपके पास मूर्ति, प्रतिमा, फोटो है तो उसका भी आप शिव पार्वती और गणेश जी का पूजन करें। विशेष पूजन इस दिन किया जाता है, कहा जाता है इससे बहुत सारा सुख प्राप्त होता है। महादेव को विशेष रूप से आप अभिषेक करवाएं, फूलों से श्रृंगारित करें, माँ पार्वती के लिए सोलह श्रृंगार की सामग्री लाएं, उन्हें समर्पित करें। स्वयं भी सोलह श्रृंगार से सुसज्जित होकर, कुंवारी लड़की भी विशेष रूप से सुसज्जित होकर अपने मन चाहे प्रेम के लिए आप विशेष पूजन आराधना करने का प्रयत्न करें। बहुत शुभ माना जाता है। इस व्रत में पूरे दिन भर में जैसा मैंने बनाया, निर्जल निराहार ही यह व्रत रखा जाता है और कठिन व्रत के रूप में माना जाता है। रात्रि जागरण का विधान है। रात्रि भर भजन और जो है मंत्र जाप, गायन और रात्रि जागरण, पूजन इत्यादि का विधान है। बहुत शुभ और सबसे महत्वपूर्ण श्रेष्ठ व्रत इसे कहा जाता है। रात्रि भर भगवान का स्मरण ध्यान करते हुए निकाला जाता है। प्रातः काल में आप सभी जो है विधि विधान से पूजन कर कर दोबारा स्नान इत्यादि कर कर महादेव को जो भी आप भोग लगाते हैं वह भोग लगाकर विधि विधान से जो माटी के अपने पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कर रखा है उसका विसर्जन कर कर अपने व्रत को खोलें। इस तरह से इसके व्रत का विधान कहा गया है। यह व्रत अपने आप में अद्भुत है। इस दिन अपनी सास के लिए आप हरे रंग की जो है पूरा श्रृंगार का सामान अपनी जेठानी या अपने बड़ों को दान कर सकती हैं। यह भी सबसे शुभ माना जाता है मन की कामना सिद्ध करने के लिए। यह व्रत हरतालिका तीज अपने आप में विशेष व्रत होता है। यह व्रत अपने आप में सर्वश्रेष्ठ व्रत कहा गया है।
मासिक धर्म में भी इस व्रत को नहीं छोड़ा जाता, इस बात का आप सभी ध्यान रखें। यह व्रत अपने आप में सब सुखों को प्रदान करने में सहायक है। आप सभी के भी कोई सवाल हो हरतालिका तीज से संबंधित जो आप जानना चाहते हैं तो ज़रूर पूछ लीजिएगा, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। इस दिन एक समय का भोजन ब्राह्मण जी के घर पर ज़रूर से भिजवा दीजिएगा, बहुत शुभ रहता है। कोई गर्भवती महिला अगर बिना पानी बिना अन्न के व्रत नहीं कर पाती हैं तो वह फलाहार या जल इत्यादि भी सुबह के समय जो है पूजन करने के बाद अगर आप भी नहीं कर पाते हैं तो कर लीजिएगा। प्रथम बार व्रत अगर शुरू कर रहे हैं तो ऐसे नियमों के साथ करें जो आप हमेशा कर पाएँ। कठिन व्रत अपने लिए, कठिन नियम अपने लिए ना चुने। यह जीवन पर्यंत किया जाने वाला व्रत है जो कि सर्व सुखों की प्राप्ति करने में सहायक होता है। धीरे धीरे जो है आप सभी अपने व्रत को पूर्ण कीजिए। इस व्रत में प्रदोष काल की पूजा का बहुत महत्व कहा गया है। प्रदोष काल की पूजा का समय रहेगा छः बजकर तैंतीस मिनट के आसपास से आठ बजकर इक्यावन मिनट के आसपास तक यह प्रदोष काल का समय होता है। इस समय ही जो है विशेष पूजा हरतालिका तीज व्रत की की जाती है। तो आप सभी भी इस तिथि के अनुसार इस तरह से पूजन करने का प्रयत्न करें, आपके सब काम सिद्ध होंगे। आप सभी व्रत नहीं करते, कई क्षेत्रों में जो है व्रत नहीं भी किया जाता तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। इस दिन साधारण सरल तरीके से आप माटी के छोटे से शिवलिंग स्वरूप में शिव पार्वती का पूजन करते हैं, विधि विधान से पंचामृत से अभिषेक कराते हैं तो भी बहुत शुभ फलों की प्राप्ति होती है, ऐसा शास्त्र विधान कहता है। तो आप सभी इस दिन हरतालिका तीज व्रत कथा सुने और विशेष रूप से दान पुण्य भजन जो है पूर्ण श्रृंगारित होकर महादेव का पूजन करें। नीले काले रंग के वस्त्रों का चयन न करें, इस बात का भी ध्यान रखें। सफ़ेद रंग के वस्त्र भी पूजा में वर्जित कहे गए हैं, खास तौर पर सुहागन महिलाएं और जो कुंवारी कन्याएं हैं। बहुत शुभ व्रत यह होता है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।